गाइस यहाँ पर OnePlus Nord CE हमारे पास आ चुका है और इसके अंदर मैंने बैटल ग्राउंड्स मोबाइल इंडिया को इंस्टॉल कर दिया है। आप देख सकते हैं अर्ली एक्सेस हमने इंस्टॉल कर दिया है और अब टाइम आ चुका है गेम खेलने का। Hey Guys, कैसे हैं आप सब? हमारे पास आ चुका है OnePlus Nord CE का retail unit जो कि हमने Amazon India से प्री ऑर्डर किया था और इंडिया में BGMI भी लॉन्च हो चुका है। तो आज इस वीडियो में इस फोन की काफी सारी डिटेल्स दूंगा और साथ में ही BGMI का गेम प्ले भी दिखा दूंगा कि इस फोन पर अगर आप खेलेंगे तो कैसा परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिलेगा और काफी सारी डिटेल्स बताने वाला हूं, तो वीडियो को मिस मत कीजिएगा। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर मैं अपने चैनल की बात करूं तो हमारे चैनल पर जो भी लोग वीडियोस देखते हैं उनमें से 98% लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आप पसंद भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, यार सब्सक्राइब भी कर दो, काफी ज्यादा मोटिवेशन मिल जाएगा और ज्यादा काम करने का और सब्सक्राइबर काउंट हमारा बढ़ जाएगा। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपका कुछ नहीं जाएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर वीडियोस अच्छी लगती हैं। चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए गाइस शुरुआत करते हैं एक क्विक unboxing के साथ। तो OnePlus Nord CE यहाँ पर आप बॉक्स देख सकते हैं। OnePlus के बॉक्सेस जनरली काफी अच्छे रहते हैं। यहाँ पर OnePlus Nord CE 5G की ब्रांडिंग आप देख सकते हैं और पीछे की तरफ और कुछ डिटेल्स हैं जैसे कि सार वैल्यूज यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं और बॉक्स कंटेंट्स क्या मिलेंगे वो सब यहाँ पर लिख रखा है। बॉक्स अगर आप ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको फोन जो है वो रखा हुआ मिल जाएगा, जो कि मैंने इस ब्लू वाले कलर में ऑर्डर किया है। काफी सुंदर ये कलर मुझे लगता है। एक और बॉक्स आपको बॉक्स के अंदर मिल जाता है जिसके अंदर कवर है और एक और बॉक्स है। बॉक्स के अंदर बॉक्स के अंदर बॉक्स यहाँ पर दिया गया है। तो इस बॉक्स को अगर आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर काफी सारी बुकलेट्स नोट से रिलेटेड कुछ दिख रही हैं, काफी सारे कार्डबोर्ड्स आप बोल सकते हैं, क्विक स्टार्ट गाइड है, एक बहुत बड़ी सेफ्टी इंफॉर्मेशन है और बहुत सारी चीजें हैं। और मुझे लगता है कि यहाँ पर बहुत सारा पेपर वेस्ट किया है OnePlus ने। कवर की क्वालिटी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफी ज्यादा अच्छी है। एक डिजाइन बना है, अंदर एक पैटर्न है ताकि स्क्रैचेस वगैरह ना आए और डेफिनेटली कवर की क्वालिटी यहाँ पर काफी ज्यादा अच्छी है, जो कि OnePlus Nord में भी अच्छी मिलती थी आपको। इसके बाद बॉक्स के अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको एक type A to type C cable मिल जाती है और उसके साथ एक वोप चार्जर मिल जाता है, जो कि वोप चार्ज थर्टी टी प्लस ऐसा कुछ नाम है, लेकिन बेसिकली ये थर्टी वोल्ट्स की रेटिंग के साथ आता है। इसके बाद आप देख सकते हैं बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है। तो फाइनली बॉक्स कंटेंट सारे हम साइड में करते हैं और वापस से आते हैं फोन के ऊपर। दोस्तों ये जो फोन है वो एक्चुअली एक प्लास्टिक बैग के साथ आता है और OnePlus का शायद ये पहला फोन है जो कि एक्चुअली ग्लास बिल्ड के साथ नहीं आता। लेकिन मैं काफी ज्यादा सरप्राइज्ड हूं क्योंकि इसको मतलब टच करने से ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये प्लास्टिक है। और इवन अगर आप इसका सरफेस देखेंगे तो काफी अच्छे मैट फिनिश के साथ आता है और फ्रेम जो है वो आपको बॉडी से अलग मिल जाता है, जो कि अगेन प्लास्टिक का है और काफी लाइट वेट है, क्योंकि यहाँ पर ग्लास नहीं है, मेटल नहीं है, तो प्लास्टिक जो है वो सबसे ज्यादा लाइट वेट होता है और काफी ज्यादा हैंडी सा और लाइट वेट फोन आपको मिलता है। तो चलिए फोन को टर्न ऑन करते हैं और एक फिजिकल ओवरव्यू आपको दे देता हूं फोन का।
फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो टॉप के ऊपर आपको एक सेकेंडरी माइक मिलता है नॉइस कैंसलेशन के लिए। लेफ्ट साइड के ऊपर आपको वॉल्यूम रोकर्स और सिम ट्रे भी मिल जाता है। सिम ट्रे जो है वो डुअल सिम स्लॉट के साथ आती है, मतलब कि मेमोरी को एक्सपेंड आप नहीं कर सकते हैं। और एक शॉकिंग चीज दोस्तों, इस फोन में कोई सर्टिफिकेशन तो नहीं है वाटर और डस्ट रेसिस्टेंट की, लेकिन सिम ट्रे के ऊपर कोई रबराइज्ड प्रोटेक्शन भी आपको नहीं मिलती है। इस फोन को बिल्कुल भी गलती से भी आप पानी में ड्रॉप मत कर दीजिएगा। राइट साइड आपको पावर की मिल जाती है और नीचे की तरफ आपको एक primary loud speaker, type C port, primary microphone और एक ईयरफोन जैक भी मिल जाता है, जो कि OnePlus ने पहले निकाल दिया था काफी सारे फोन्स में से। और एक चीज आपने नोटिस कर लिया होगा कि कोई भी अलर्ट स्लाइडर आपको नहीं मिलता OnePlus के फोन्स में, जो आपको साइलेंट करने का एक स्विच मिलता था अलग से, वो आपको इसमें नहीं दिया गया। पीछे की तरफ आपको ट्रिपल रियर कैमरास मिल जाते हैं, जहां पर मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, उसके साथ एक कैमरा अल्ट्रा वाइड है जो कि 8 मेगापिक्सल का है और तीसरा कैमरा यहाँ पर 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है जो कि ज्यादा यूजफुल नहीं होगा। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का पंच होल वाला कैमरा मिल जाता है और डिस्प्ले जो है 6.43 इंचेस का Fluid AMOLED Display है और बेसिकली 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले है, 120 हर्ट्ज आपको नहीं मिलता। लेकिन जल्दी से इस फोन को सेटअप करते हैं, उसके बाद काफी सारी और चीजें आपको बता दूंगा। तो यहाँ पर गाइस फोन जो है वो टर्न ऑन हो चुका है। वॉलपेपर आप देख सकते हैं, एक लाइव वॉलपेपर आप बोल सकते हैं इसको आपको देखने के लिए मिलता है। मतलब कि जब आप लॉक स्क्रीन से आते हैं दोबारा फोन के अंदर तो एक मूवमेंट आपको देखने के लिए मिलता है, काफी कूल सा दिखता है। ऑक्सीजन ओएस का जो वर्जन है वो आपको 11.0.1 देखने के लिए मिलता है, बाय डिफॉल्ट जो आपको आता है एंड्रॉइड वर्जन 11 है। और दोस्तों जैसे ही फोन को मैंने टर्न ऑन किया है, एक और अपडेट यहां पर आपको मिल गया है 11.0.2 का। स्टोरेज की बात करें तो एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट है जो मैंने ऑर्डर किया है और यहां पर लगभग सेवनटीन जीबी यूज है, मतलब कि लगभग एक सौ दस जीबी के करीब आप समझ सकते हैं कि आपको फ्री मिलेगी और ज्यादा ब्लोटवेयर आपको नहीं मिलेगा। ऑक्सीजन ओएस काफी क्लीन एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड करता है, कोई फालतू की एप्स आपको फोन में इंस्टॉल नहीं मिलेंगी जैसे कि नेटफ्लिक्स है, लेकिन उसके अलावा अगर आप देखेंगे मुझे अभी के लिए कोई भी नहीं दिख रही, सिर्फ गूगल की एप्स हैं और एक नेटफ्लिक्स आपको मिलती है। फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक मैंने यहाँ पर सेटअप कर दिया है गाइस। लेकिन एक चीज मैंने नोटिस किया कि बाय डिफॉल्ट अगर आप फोन के ऊपर ऐसे टैप करते हैं तो आपको वो फिंगरप्रिंट वाला आइकन नहीं मिलता, आपको पावर की को प्रेस करना पड़ता है, उसके बाद आप अनलॉक कर पाते हैं। लेकिन इसको फिक्स करने के लिए काफी आसान सा तरीका है, आपको सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर जाना है, एम्बिएंट डिस्प्ले के अंदर tap the screen to show को एनेबल कर देना है। अब अगर आप टैप करेंगे स्क्रीन के ऊपर तो आपको ये फिंगरप्रिंट आइकन भी मिल जाएगा और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी मिल जाएगा और इसके बाद आप आसानी से फोन को अनलॉक कर पाएंगे बिना पावर की को प्रेस किए हुए। स्पीड की अगर आप बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी ज्यादा फास्ट है और काफी अच्छे तरीके से काम करता है। फेस अनलॉक की अगर आप बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फेस अनलॉक बहुत ही ज्यादा फास्ट है, मतलब फिंगरप्रिंट सेंसर से भी फास्ट आपको मिलता है। आप देख सकते हैं लॉक स्क्रीन आपको देखने के लिए भी नहीं मिलता, डायरेक्ट आपका फोन जो है वो अनलॉक हो जाता है अगर आपका फेस सामने है। कैमरा की बात करें तो यहाँ पर जो कैमरा ऐप है अगेन ऑक्सीजन ओएस में जो आपको मिलती है, और यहाँ पर वीडियो रेजोल्यूशन की बात करें, आप 4K 30 FPS में रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आप 1080 पिक्सल्स शूट करेंगे तो आप 60 FPS पर भी जा सकते हैं। स्लो मोशन की अगर आप बात करें तो आप 240 FPS तक मैक्सिमम जा सकते हैं, जो कि HD में होगा। और स्लो मोशन आप फ्रंट में रिकॉर्ड नहीं कर सकते। मोड्स की अगर आप बात करें तो आपको नाइटस्केप मोड मिल जाता है, प्रो मोड यहाँ पर आपको दिया गया है और यहाँ पर कुछ बहुत सारे मोड्स आपको फैंसी मोड्स नहीं मिलते हैं। ये जो बेसिक मोड्स हैं वो यहाँ पर आपको दिए गए हैं। यहाँ पर आप कुछ camera samples देख सकते हैं दोस्तों, जो कि मैंने इनिशियली इस फोन से कैप्चर किए हैं। बाहर के भी शॉट्स हैं अच्छी लाइटिंग के और इंडोर के शॉट्स भी हैं और ओवरऑल कैमरा क्वालिटी अभी के लिए मुझे अच्छी लगी है, फ्रंट कैमरा रियर कैमरा दोनों की। अगर आप अच्छी लाइटिंग में देखेंगे तो फोटोज काफी ज्यादा क्रिस्प और क्लियर हैं। इवन इंडोर लाइटिंग में, लो लाइटिंग में भी फ्रंट कैमरा अच्छी फोटोज कैप्चर कर देता है। और बाकी आप बताइए मुझे नीचे कमेंट्स में कि आपको फोटोज कैसी लग रही हैं। दोस्तों बैटरी और चार्जिंग की बात करें तो आपको 4500 mAh की बैटरी मिलती है और जो 30 वोल्ट्स का चार्जर आपको साथ में दिया है उससे आप लगभग 30 मिनट्स में 70% फोन को चार्ज कर सकते हैं। मतलब कि फुल चार्ज में लगभग आपको 50 या 55 मिनट के करीब लगेंगे और ओवरऑल अच्छी चार्जिंग स्पीड है और बैटरी बैकअप भी मुझे लगता है डिसेंट ही होना चाहिए। हालांकि थोड़ा सा टेस्ट करना होगा वो चीज आपको बताने के लिए। चलिए जल्दी से डिस्प्ले टेस्ट करते हैं और यहाँ पर एक वीडियो प्ले करके देखते हैं। सबसे पहले क्वालिटी की अगर आप बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं HDR quality obviously supported है। मैक्सिमम जो रेजोल्यूशन है वो आप 4K तक जा सकते हैं, 2160 पिक्सल्स तक जा सकते हैं। अभी के लिए अगर हम 1080 पिक्सल्स HDR select करें तो यहाँ पर आप डिस्प्ले की क्वालिटी देख सकते हैं। अभी ब्राइटनेस काफी कम है और अगर मैं इसको फुल कर दूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्चुअली डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। मतलब काफ़ी ब्राइट आपको डिस्प्ले मिलता है और इवन कलर्स अगर आप देखेंगे, क्योंकि एक एमोलेड डिस्प्ले है तो ओवरऑल जो ब्राइटनेस और कलर्स हैं वो काफ़ी अच्छी है। इवन व्यूइंग एंगल्स आपको अच्छे मिल जाएंगे। आपको पता है कि एमोलेड डिस्प्ले के व्यूइंग एंगल्स अच्छे होते हैं जनरली। डिस्प्ले के बारे में एक और चीज़ जैसे कि मैंने पहले आपको बताया दोस्तों, ये फोन जो है वो 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है, जो कि बाय डिफॉल्ट एनेबल्ड है। हालांकि यहाँ पर स्मार्ट स्विच का कोई ऑप्शन नहीं दिया गया, मतलब कि ऑटोमेटिकली फोन स्विच नहीं कर सकता, आप परमानेंटली 60 या 90 सेलेक्ट कर सकते हैं। साउंड की बात करें दोस्तों तो इस फोन में आपको सिंगल लाउड स्पीकर मिलता है, कोई डुअल स्पीकर या फिर स्टीरियो स्पीकर्स आपको नहीं मिलते। लेकिन आप यहाँ पर एक साउंड सैंपल सुन सकते हैं, उसके बाद मैं आपको ऑडियो क्वालिटी के बारे में बताता हूँ। यहाँ पर गाइस मुझे लगता है कि साउंड की क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी है, लेकिन लाउडनेस जो है वो काफ़ी एवरेज है, मतलब बहुत ज़्यादा लाउड स्पीकर्स नहीं है। और डेफिनेटली मैं थोड़ा डिसअपॉइंटेड हूँ कि यार इस प्राइस रेंज में डेफिनेटली डुअल स्पीकर्स यहाँ पर प्रोवाइड किए जा सकते थे। तो गाइस अब टाइम हो चुका है इस फोन की परफॉर्मेंस टेस्ट करने का। इस फोन में आपको Snapdragon 750G मिलता है। देखते हैं battle grounds mobile India BGMI के अंदर कैसा परफॉर्मेंस आपको मिलेगा। सबसे पहले ग्राफिक सेटिंग्स की बात करें तो जो मैक्सिमम ग्राफिक्स हैं वो आप स्मूथ और अल्ट्रा में खेल सकते हैं, मतलब कि 40 FPS गेमिंग आप कर सकते हैं।
Nice shot! Clear! Target down! Reloading! Cover me! Nice shot! Reloading! Target down! Cover me! Enemy down! Killing spree for the blue team! Expired!
Guys अभी Snapdragon 750G में आपको 40 FPS का ऑप्शन मिल रहा है और मुझे लगता है कि उतना स्मूथली नहीं चलता जितना अभी मैंने 60 FPS वाले फोन्स में ट्राई किया है। तो अगर मैं अपने फाइनल ओपिनियंस की बात करूं दोस्तों, मेरे हिसाब से ये फोन डेडिकेटेडली गेमिंग के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन अगर आप एक ओवरऑल अच्छा फोन चाहते हैं और वन प्लस का फोन चाहते हैं तो ये फोन अच्छी प्राइसिंग में अच्छी डील आपको दे रहा है। स्टिल अगर मैं बात करूं, अगर आपको OnePlus Nord मिल जाता है तो मेरे हिसाब से वो बेहतर ऑप्शन है, लेकिन OnePlus Nord शायद अभी सब जगह से आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है, तो उस कंडीशन में ये फोन भी एक बुरा फोन नहीं है। हालांकि इस फोन में थोड़े बहुत कॉम्प्रोमाइजेज हैं जो कि मैंने इस वीडियो में बताया कि आपको मिलते हैं। बाकी आप लोग बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।